अर्शार्षियों का ये भी कहना है कि ज्यादा प्रोटेक्शनिजम से हमारे देश के नागरिकों के लिए सामान महंगा होता है बर अब प्रफेसर कुमार भी काफी देर से बैठे हुए आपसे मेरा प्रशन अभी ये है कि जो वर्तमान संदर्ब है और जो एकॉनमी की स्थित कटोती फिसकल कंसॉलिडेशन इस समय पे सही रहेगी हमारी अर्थफेवस्ता के लिए तेकि सिधा जी आपने सही सवाल पूछा है हमको समझना पड़ेगा बजेट क्या होता है बजेट होता है साल का लेखा जोगा मतलब इस साल का लेखा जोगा अभी तो साल खतम नहीं लेकिन इस सबसे बड़ी समस्या हमारे देश में क्या है महगाई है जो कि महगाई को समझना पड़ेगा कि महगाई कम होने का मतलब दाम गिरना नहीं है अगर पिछले साल दस प्रश्चत की महगाई थी और अब पांच प्रश्चत की है तो इसका मतलब यह नहीं कि दाम 110 से तो purchasing power काम होने से growth काम होगी, demand काम हो जाएगी, तो इसलिए मैं आ रहा हूँ कि, तो एक तो यह price rise का है, दूसरा है unemployment का, बेरोजगारी का, क्योंकि जब आपकी रामदनी नहीं होगी, तो आप कैसे जग खपत करेंगे, तो रोजगार पैदा करना ज़रूरी है, और रोजगार कहां पे, यह भी एक एहम चीज है, कि उन्होंने PLI की बात की, तो रोजगार कहां पैदा, असंगरिशेद में, तो इस पॉइंट को एक सेकंड बीजेपी के प्रवक्ता से लेना चाहूंगा, प्रदान मंतरीन ने 10 लाख नोकरियों का वाइदा किया, तब से करीब 8-10 मही हो चुके हैं, जहां तक मुझे याद है, लगवक डेड़ लाख नोकरी ही दी गई हैं, दो प्रशन, क्या ये गती आपके एसाब से सैटिसफेक्टरी है, और दूसरा सवाल, क्या आप धीमी गती से जानके चल रहे हैं, कि चुनाव आते आते थोड़ा और ओफर लेटर बा है, काम सब तेजी से होता है, इस सरकार में इसमें क्यों देरी हैं, कोई देरी नहीं हो, तेजी से हो, प्रोसस चल रहा और कंप्लीट भी होगा, लेकिंग जो सवाल, ये प्रोसस जो है, वो अगले तीन-चार मेने में खतम भी हो जाएगा, ये मतलब चौबेश से पहले 10 ल किया जाता है, कि हमने इस तरीके से इसे डील किया, भारत कहां स्टैंड कर रहा है, कोविड के बाद वाली एकॉनमी को डील करना है, कोविड मैनेजमेंट में दो बड़ी बाते हैं, भारत देश की जो पॉलिसी लेवल पे आती है, पहला कि खुले पैसे नहीं बटे और उस ये एक अच्छी मैनेजमेंट हुई है, पर दूसरी बात जो बार-बार प्रशना आ रहा है, जिसे हम MSME सेक्टर कहते हैं, अनौगनाई सेक्टर कहते हैं, उनको बहुत बड़ी चोट पड़ी, और अब जो तीसरी बात कही जा रही है, मन्रेगा का विशय जो उठा, उसमें आप से ये है, प्रशन ये है कि कैसे आप महेंगाई से रहात, आप टैक्स में रिबेट देने की सोच रहे हैं, आप किसान सम्मान निदी से जादा डिरेक्ट पैसा लोगों के पॉकेट में देंगे, रूरल डिवेलप्मेंट सड़क बनेगी अच्छी बात है, लेकिन डिर कर देने से इंफलेशन कम नहीं होता है, बढ़ जाता है, डिमांड बढ़ जाता है, लेकिन जो तरीके होते हैं कि आप जो रूरल इरियास में आप अप अब्यस्मेंट करेंगे, जॉब आएगी, इंप्लाइमेंट आएगा, और जादा बढ़ेगा, उससे जो है इंफलेश से चीज़ में कहना चाहता हूं, जो लोग अभी, कि अगर आप ग्लोबल आप ऐसा मैंने कहा है, कि इंडियन एकॉनमी आइसलेशन में ग्लोबल एकॉनमी के कोई परिपैक्स में देख रहा है, लेकिन चाइना में सटन डिमांड जो है, एकॉनमी का एक्टिविटी बहुत टेज़ी से बढ़ गई है, ग्लोबल एनरजी के जो डिमांड जो है, वो सड़न बढ़ गया है, इसलिके अमेरिका और यॉरोप में कम डिमांड है, लेकिन चाइना में बहुत डिमांड है, और वो एक कहीं न कहीं इंफलेशन के लिए दुनिया के लिए खत्रा है, इसे हिं लिए अचाओ के लिए जो टाइट वो एनरजी को टी सावच में टाइना में बगया है, वो इसे हिंक, बहुत दूचोंवान बगया है, च मतल्भ एक भी में है, तो बहुत बगया है, और भी में है, प्यों टो गॉत शूख भूबल झाएं है, एक बहूबलों कि अनरजी के